देखे पहले इस हेडिंग का मतलब समली जेगा circular current loop as a magnetic dipole क्या लग रहा है इस हेडिंग का मतलब क्या लग रहा है कि एक current loop है कैसी है circular है उसमें क्या flow हो रही है current flow रही है और किस तरह behave कर रही है जैसे एक magnetic diaper बोले तो एक magnet जिसमें दो pole होते है इस तरह behave कर रही है ऐसी heading कह रही है हम नहीं कह रहे है पहले है Frankligen को बेंगे कि actually में current loop एक magnet की तरह behave करती है एक magnetic field create करती है अलग बात होती है हमने यह नहीं कहा कोई current loop अपने चार और एक magnetic field you can create करता है एलग बात है हमने यह नहीं कहा हमने कहा हमको यह दिखाना है कि current loop जो है जो circular है वो एक magnet थरह बह foul करती है उसमें दो पोल होते है एक south पोल होता और एक north पोल होता है तो एक छीज़ हमने पढ़ी है कि अगर किसी current loop में current की direction ये हो ये बोले तो कौन सी wise है ये clockwise तो वो south pole तरह भी है करती है वहाँ पर कौन सा पॉल बनता है south pole बनता है ठीक है लेकिन दिक्कत magnetic dipole तभी हो बनेगा जब एक साथ south और north बने और हम जानते हैं कि जब हम current ऐसे flow कराते हैं कौन सा प्वाइज है ये एंटी clockwise तो कौन सा पॉल बनता है north pole लेकिन हम जब एक circular loop बनाते हैं ये circular loop बनाते हैं तो हम एक current या तो ऐसे शो करेंगे और या तो ऐसे शो करेंगे या तो clockwise शो करेंगे या तो एंटी clockwise शो करेंगे तो अगर clockwise शो करेंगे तो कौन सा पॉल बनेगा south pole बनेगा और एंटी clockwise शो करेंगे कैसा पॉल बनेगा यानि कि ये current loop जो है और हमाई तरफ से खड़े हो के बताईए हमाई तरफ से खड़े हो करेंगे कौन सापाइज है मैं clockwise फ्लो करा रहा हूं और आपकी तरफ से क्या समझ में आया क्वाइल तो एक ही है current तो उसमें ऐसे ही फ्लो हो रही है ठीक है लेकिन उस तरफ से देखा तो आपको क्या लगा मैगनेट तरफ बिहाइब करी है जिसमें दो पॉल है एक साउथ है एक नार्थ है ठीक है यह डिपेंड करता है देखने वाले पर कि आप किस डिरेक्शन से उसको देख रहे हैं अब उधर से देख रहे है तो आपको उस तरफ लगेगा नार्थ पॉल इधर से देख रहे है किसी कॉयल में अगर मैगनेटिक किसी सर्कुलर करेंट लूप में अगर करेंट फ्लो हो रही है तो सर्कुलर लूप एक छोटा सा मैगनेट है ठीक है अब ज्यादा टर्न आप कर दोगे ज्यादा करेंट फ्लो कराओगे तो ज्यादा स्टेंथ मैगनेटिक फिल्ट की हो जा तो अच्छा दिखना चाहिए यह थोड़ी इस दिमाग में तो टेबल देंगे अगले दिन सुनेंगे नहीं सुना पाओगे फिर मारो अगले दिन यह सुनो फिर उड़ाओ लेकिन आप तुम लोग चुँक्छे जमाने में पैदा हुए हो मार वार आप लोग जानते नहीं हो देखो यह एक क्वाइल है और अगर क्वाइल की डेडियस हम मान ले आर उच भी मान लीजिए आप जो भी माने और इससे एक्स डिस्टेंस पर अगर आप मैगनेटिक फिल्ड निकालना चाहें और इसमें करेंट आई फ्लो हो रही हो हम अगर इस कौैल में करेंट आई फ्लो हो रही हो तो मैगनेटिक फिल्ड आप जानते हैं तो magnetic field on the axis of coil, कैसी coil, circular coil, magnetic field का formula क्या होता है, कोई बताएगा, mu not i r square upon 2 r square plus x square to power 3 y, ये पढ़ी है आपने न, अगर हम आप से कहें कि प्रूफ करो, तो प्रूफ कर लोगे, अगर हम आप से कहें प्रूफ करके दिखाओ, तो कितने लोग प्रूफ कर लेंगे, ये अभी अभी प्रूफ करके आएं, इसलिए प्रूफ कर लेंगे, अच्छा चुकि जो एक पॉइंट आप ले रहे हो ना है बहुत दूर ले रहे हो तो as x is greater and greater than r so neglect कौन होगा? neglect कौन होगा? x is greater and greater than r neglect कौन किया जाएगा? r कौन सा r neglect किया जाएगा? जो x के साथ होगा जो अकेला r है वो neglect नहीं होता है क्योंकि अपनी identity बड़े के साथ पहुंच गया ना वहाँ पर तो उसको neglect किया जाएगा जैसे कहीं आप दोस्तों किया बड़े जाते आए दोस्त निरा दोस्त निरा दोस्त आपकी importance होती नहीं होती है और आप पापा के साथ आते है और सिंग साफ के आल चाल तुम्हों कोई पूचता है नहीं है तुमसे इतना पूचेगा बड़ा घाना का जाना है तो वहाँ neglect आप किये गए ना क्यों क्योंकि आप साथ गलत पकड़े थे क्या कहना चाते हो बोले गलत साथ पकड़े थे अब देखो चुके एक प्रूफ हमको करके लाना है ठीक है इसलिए कुछ इसमें अबेंडमेंट हम करेंगे जरा देखे ध्यान से म्यू नॉट आई अगर इसको हम पाई आर स्कॉयर लिख दें और पाई से डिवाइड कर दें और टू पहले से था तो कोई दिक्कत है हमने पाई से मल्टिप्लाई कर दिया पाई से डिवाइड कर दिया कोई दिक्कत आई आपको क्या पहँचानते हैं पाई आर स्कॉयर क्या होता है एरिया आप दकॉयल यानि कि बी की वैलू क्या हो गई म्यू नॉट आई ए अपान टू पाई एक्स क्यूब तरह इसको ध्यान से देखिए ये भाई साब एक अलग आइडिन्टी रखते है यहां पर क्या होना चाहिए मिन अपान फॉर पाई तो यानि कि हमने क्या किया मिन अपान फॉर पाई अलग कर दिया इन टू आई ए अपान एक्स क्यूब कोई दिक्कत यह आपको याद होगा जब हम गुलाम स्ला पढ़ा रहे थे तो हमने बताया था कि वन अपान फॉर पाई क्यों करते हैं याद है जो फॉर्स निकल रहा था उसमें one upon four pi क्यों किया था याद है ना तो यहाँ पर one upon four pi यहाँ भी उसी ले करते हैं हम बताने नहीं जा रहे हैं और वहाँ जो medium होता था वो उसको one upon epsilon not times करता था और यहाँ जो medium है इसको mu not times कर देता है इसलिए mu not upon four pi यहाँ पर constant आगा है उद्धी नहीं समझाया था हमने आपको अगर कुलामसला याद हो तो वहां बताय गया था गुन अपान 4 भाई क्यों किया जाता है तो वह यहां पर भी किया गया है वहां पर जो मैगनेटिक फिल निकलता था यह एलेक्टिक फिल निकलता था मीडियम उसको कितना कर देता था वन अपान और यहां पर म्यू नॉट कर देता है बस इसलिए म्यू नॉट यहां मल्टिप्लाई में लिखा गया है ठीक है अच्छा आई इंटू यह पहँचानते हैं आप हमने कहाता है मैगनेटिक डाइपोल मॉमेंट होता है जानी कि म्यू नॉट पान 4 पाई इंटू ट इसे करेंट फ्लो होगी तो साउथ पूल होगा ऐसे करेंट फ्लो होगी तो नॉट फूल होगा ठीक है इधर से मैं देखूंगा तो इंटिक लाग वो दर से आप देखोगे तो यह कुछ नहीं बता रहा हूं हमने किवल यह इसकी वज़े से मैगनेटिक फिल निकाला कहां पे निकाला है आपने इस पॉइंट पे निकाला है अब जड़ा देखे ध्यान से अगर हम थोड़ा सा एलेक्ट्रिक डाइपोल की बारे में बात करेंगा एज एलेक्ट्रिक फिल्ड ड्यू टू एलेक्ट्रिक डाइपोल एलेक्ट्रिक डाइपोल की वज़े से एलेक्ट् पाई एपसलेन नॉट टू पी अपान X क्यूब तो अगर मैं अपने एक्क्वेशन वन को और एक्क्वेशन टू को कम्पेर में करूँ तो हभी हमने का कि वन अपान तो यह चीज लगवग लगवग दोनों के सेम है यह लगवग कर ने एक्स बिल्कुल डिटो सेम है और यह अगर मैं यहां कंपेर करूं तो एम क्या यहां पर है अगर मैं मान भी लूँ कि मैं अब आपकेंगे साभ एम कुद पहले आपने में इंटूए माना था हमने आई इंटूए ब्रावर म मने मामा कुछ भी माल लिया हमको नहीं क्या है इससे कंपेर करूँ तो यहां पर पी किसको इंटिकेट करता है एलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट तो अगर मैं इन दोनों एक्वेशन्स को अंपेर करूं comparing equation 1 & 2 तो M ब्रावर क्या हो जाएगा I into A यह क्या है magnetic dipole moment अब मैं compare कर रहा हूं equal to नहीं कर रहा हूं मतलब जो P का रोल है वही यहाँ पर M का रोल है और P का बाता है जब एलेक्ट्रिक डाइपोल होता है, मतलब एक एंड नार्थ होता है, एक एंड साउथ होता है, क्या बोला हूँ, एक एंड पॉजिटिव होता है, एक एंड निगेटिव होता है, जो हम कहें वही सही, जो नार्थ बोला है, जो नार्थ का उत्तर क्या होता है, इसलिए उसन तो यह आपका जो एक्टिक कॉयल है जो किस तरह भी है कर रही है एक मैगनेटिक डाइपोल तरह भी है करती है इस फामले को ध्यान रखिएगा ठीक नोट करिए देखे टॉपिक की जो हेडिंग है उससे कुछ समझ में रहा होगा मैगनेटिक डाइपोल मोमेंट आफ रिवाल इलेक्टरान तक हमने कहा कि किसी भी करेंट लूप में या किसी लूप में अगर करेंट फ्लो होती है तो वो किस तरह भी हैप करता है एक मैगनेट तरह भी हैप करता है तो करेंट कौन फ्लो कराता है एलेक्टरान कराता है और हम जानते हैं कि एलेक्टरान अपनी अगुआ करते हैं तो इसे का कर रहा हूं इसे कर रहा हूं ऑगा हूंगली कर रहा हूं जो मेरी एंडिकेट कर रही है जो जो कि और है है वही कर रहे हैं न कि हैने इलेक्टान इस पिन भी कर रहे हैं स्पिन एसे होती एक स्पिन वाला वह जो नहीं पर दिखाऊ तो हम स्पिन नहीं करा सकते बता सकते एकाथ पढ़े लिखे एक आथ होते ही होंगे, नहीं होते हैं, यह जतने गजहा होते हैं, तो कहीं तो ही रहे होंगे, एक आथ होंगे, आई-पी-एस छोड़ के आई-एस क्या क्रिकेटर था, कहों से लेबल पर खेलता था, आई-पी-एल हम कहें आई-पी-एस छोड़ के आई-एस हो गया, आई- हम गुमाएं यहां से बाल छूटेगी नहीं इसे मारेंगे तो पकड़े रहेंगे तो है अपना अपना ट्रिक होती है छोड़िए यानि इलेक्टरान अपने ऑर्बिट एक आर्बिट में घुमता है और अपने एक्सेल गुमता है तो किस तरह भी हैप कर रहा हूं एक करेंट लूप है तो किस तरह है और लृब करेंगा उसी मेगनिट का मेगनिटिक डाइपूल हम निकालने जा रहे हैं करने क्या जा रहे हैं तो हमने कहा ये एक हम वाला मोशन इलेक्टरान कर ले रहा है स्पिन वाला गर लेंगे तो तो अपने एक्सेस पी गुमता है ना सकतिमान खुमता था तो उसमें अगर हम कहें. जिस एक्सिस के बात कर रहे हैं। प्रैक्टिकली समझेगा इलेक्टरान जब आपने एडी करेंट पड़ी है छोटे क्लासस में चले बढ़ेंगे तब बात की जाएगे सुनिये जान से तो हमने कहा एक इलेक्टरान है वो इस और्बिट में घूम रहा है इलेक्टरान घूम रहा है इलेक्टरान इस प्रकार से इसकी विलास्टी है ये इलेक्टरान सहाव है इसका मास है अब दिक्त इसमें इससे बड़ा क्या लिखे है छोटा है बताया गया है वो छोटा लिखत रहा है वी विलास्टी से इसका मास है M इसका चार्ज है E और इसका रेडियस है R ठीक है तो हम वहां से सुरू करेंगे जहां से हमको उसे प्रूफ करना है देखे हमको क्या निकालना है M की वैलू क्या है I into A तो हमको क्या निकालना पड़ेगा I तो हम कहां से बास सुरू करेंगे अपनी I से सुरू करेंगे और हमको क्या दिया गया है M मास का इलेक्टरान है और V इसकी विलास्टी है तो कुल मुलागर के V का भी कोछी यूज होना है अब देखो ध्यान से हमने म जडियोंसे वध में वह इलेक्टरान भूम रहा है उसके भूलाजने की विजय से I बराबर का फरम्वला क्या होता है क्यू कि वह नहीं हो तो क्यूब भोलें तो इलेक्टरान और टाइम कौन सा लेंगे हम टाइम पिए लेना पड़ेगा क्योंकि और कोई टाइम। हमको मा पूरा आर्बिट कम्प्लीट करने में लगा हुआ टाइम तो हम डिस्टेंस को उस्टी लेंगे अब तू पाई आर और विलास्टी वी यहां रख दें बाई स्वो बाई कोशिशन वन अजिस आर्बिट में घुम रहा है उसके एरिया क्या होगी एरिया अब चूंकि जब इलेक्टान घुमा तो यह करेंट लूप एक current loop बनाना और अभी हमने कहा कि हम electron को किधर से देख रहे हैं यह आप्जर्ब करेंगे अगर हम इधर से देख रहे हैं तो इसका मतलब हम एक तरफ से देखोगे तो clockwise और दूसी तरफ से देखोगे तो Antig gemeins and clockwise मैं motion की बात नहीं करहों मैं current की बात कर रहा हूँ clockwise का मतलब current कैसी होगी fall का साहँगा south pole and eclipse north pole यeING जो आपका loop है यह क्या बन गया magnetic dipole so the magnetic dipole moment nika ले the magnetic dipole moment किसका magnetic dipole moment हो रहा है किसकी वज़ेस हो रहा है associated with the revolution of electron किस वज़ेस हो रहा है associated associated with the revolution of electron electron के revolution की वज़ेसे हो रहा है तो magnetic dipole moment का formula क्या होता है score up कर दे न M बरावर क्या होता है I into A M is equal to I into A I क्या आपने निकला भी EVR upon EV upon 2 pi R I क्या निकला है EV upon 2 pi R A क्या है pi R square काटो पीटो क्या एगा EVR upon 2 ये magnetic dipole moment का formula आगया due to the revolution of electron R हम actually हर जगे small R लिखा है क्या हमने तो आप ऐसा करो यहाँ small R कर दो तो हर जगे capital R लिखने मतलब फिर दिकत जाएगी यहाँ पर आप diagram में small R कर दीजेगा तो ये आपका magnetic dipole moment निकला आया ठीक है अब जरह इस magnetic dipole moment की direction हमने क्या बताई थी हमने कहा था कि जिधर current flow हो उदर अपनी हथेली करिये से उंगली करिये right hand की तो अंगुठा जो होता है ये आपका magnetic dipole moment बताएगा अब जरह ध्यान से देखिएगा ये जो हमने बनाया है ना लूप इस लूप को हमने एक तरीक से इस तरह बनाया है ये लूप है अब बिल्कुस सीधा बना देते तो दिक्कत होती है ठीक है अब आप कहेंगे ये नहीं कहा देखो मेरी नहीं है हाँ कह रहा है तो ये ऐसे current जो ये electron move कर रहा है आपने तो ये topic हो गया अब जरा समझेगा नहीं सुन गया भी बात कर आप इस लूप को इस तरह बना दो ना इस लूप जो है ना हमारा कुछ लूपा बन गया है तो थोड़ा सा लूप को सही तरीक से बना दो ऐसा नहीं कि दुबारा हम बना रहे हैं तो सही बन जाएगा तो बनेगा वैसे लेकिन हमको ऐसा लग रहा है इसको आप 3D वाला टाइप कैसे बना दो थोड़ा सा लेटा हुआ ऐसे ठीक है और electron को ऐसे मूप करा रहे हैं आप M-mast का electron है तो electron ऐसे मूप करेगा तो current ऐसे फ्लोगी न और current ऐसे फ्लोगी दमटा कि दर जा रहा है नीचे की तरफ तो magnetic dipole moment की direction नीचे की तरफ होगी ठीक है एक बात में confuse मत होना कुछ books में magnetic dipole moment को capital M माना गया है ठीक है तो ऐसा नहीं कि अगर उसमें बात्सा कह दिया गया तो बात्सा मतब राजे होता है हमारे आप जानते हैं किसका नाम बात्सा है तो ऐसा नहीं है वहाँ नाम लिखा हुगा magnetic dipole moment capital M तो आप मालीजे वहाँ capital M को dipole moment माना गया है अब जरा समझेगा यहां कहीं नोट कर लेते हैं इसका इसकी दोड़ पड़े हैं एम बराबर E V R upon 2 एक कुशन वन डालो फिला अब जरा देखिए जब यह electron गूम रहा है electron के पास मास है electron के पास velocity है electron के पास सर्पलर motion भी है तो electron के पास momentum होगा और angular momentum भी होगा linear momentum भी होगा और हम चुकि बात motion की कौन सी कर रहा है circular motion की हम बात करेंगे angular momentum of electron तो angular momentum of electron निका लेते हैं क्यों निकालेंगे कोई ज़रत नहीं है हमीशनी इसमें दिया गया थी relation तो इसलिए बता रहे है angular momentum of electron momentum of electron angular momentum की को indicate कि अलग अलग बुक में अलग अलग लिखा गया है किसी में जे लिखा गया है किसी में लिखा गया है मैं फिलाहल जे मान रहा हूं angular momentum जे मान लिया हमने अरे कुछ भी मान जवाब लेकर हो angular momentum जे है तो जे है ठीक है ये कोई gravitational constant तो है नहीं हर्ज ये capital G वही होगा इसमें तो बादसा किसी का भी नाम हो सकता है ठीक है angular momentum की definition क्या होती है बताएं सब what is angular momentum good MVR ये नहीं पकड़ पाया उसको ये इन की definition पकड़ पे बादसा कि cradle इनो जो ब couple ईया आया जा भी एलाएं Import और उमेगा की वैलू क्या होती है वी ब्रावर आर उमेगा होता है ना वी अपनार हो जाएगा नहीं नहीं ये गलत बोल जा गलत गहाएगा जैसे आपको निकाला हूँ, moment of mass, तो m into r कर देंगे, मैं वेक्टर की बात नहीं कर रहा हूँ, moment of force, तो f into r कर देंगे, vector में दो r cross f होता है, moment of linear momentum, और linear momentum क्या होता है, mv, तो mv into r, यह j हो गया, यह question number, 2 डाल देते हैं, अब ज़रा जे की direction देख लेते हैं, देखो, angular चीट जो भी होती है, वो center पे होती ही, पहली बात तो, बैज जैसे कोई circular path है, अब उस path में आप घूम रहे हो, ऐसे morning work कर रहे हो, तो एक तो आपके पीछे पीछे दोड़ रहा है, अरे वाँ, ऐसे बतलब, और एक कहीं center पे बैठके आपको आपजर्ब कर रहा है, तो जो पीछे पीछे दोड़ रहा है, उसके हिसाफ से जो आपका displacement हो रहा हो linear है, और जो center बैठके आपको ऐसे देख रहा है, वो कैसा displacement है, किसका आपका, कि उसके गले का, उसके गले का, आपका भी वही हो रहा है, वो कहेगा यहां थे, अब यहां आ गए, ठीक है, तो यह कौन सब displacement है, तो जो center पे हो रहा है, वो सब angular है, चाहे वो angular displacement हो, चाहे angular velocity हो, चाहे angular acceleration हो, चाहे angular momentum हो, उसकी direction क्या होती है, हमेशा सब की एक ही direction होती है, जिदर body चल लई है, उतर अपने दाए हाथ को कर्ण करिए, उंगलियों को, जिदर अग उठा जाएगा, उसकी direction होती होती है, चाहे velocity हो, चाहे angular displacement हो, चाहे angular acceleration हो, यानि कि J की direction क्या होगी, यह होगी ना, center पे ही दिखा दो दुनों को, यानि यह J की direction होगी, तो अब हम M और J में relation निकालना चाहते हैं, तो दुनों को divide कर दो, dividing, equation 1 and 2, चाहे J को पहले करो, चाहे M को करो, हम J को लिखे दे रहे हैं, J upon M is equal to, J बोले तो, M vr, और M बोले तो, evr upon 2, vr, vr कड़ गया, तो एक मिनट, गरबर, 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 M यहाँ पर फिर आ गया, यहाँ पर करप्या M of E लिख दीजिए, mass of electron, दो M आ रहे हैं न, तो confuse करेंगे न, यह M क्या है, mass of electron है, तो J upon M is equal to, क्या क्या कटेगा, vr कड़ जाएगा, तो आएगा 2 M E upon E, तो J बराबर क्या हो जाएगा, 2 M E upon E into M, अगर हम vector form में लिखना चाहें, तो दोनों vector लगा दू, और यहाँ पर minus sign लगा दू, क्योंकि दोनों के direction कैसी है, अपो दीठ है, तो यह vector form में लिखा जा सकता है, ठीक है, अब जड़ा एक कुछ बताना चाहते हैं, हम क्या बताना चाहते हैं, हम को नहीं मालू, तो सुनते जाएगे आप, अगर electron किसी orbit में घूम रहा है, मैं माल लेता हूँ, electron Nth orbit में घूम रहा है, तो इस, भई आप जो topic प्रूफ कर रहे हैं, वो किसके लिए प्रूफ कर रहे हैं, electron के revolution के लिए कर रहे हैं, electron जो अपनी आर्बिट में घूमता है, free electron नहीं, जो electron अपनी आर्बिट में घूमता है, तो वो एक छोड़ा सा magnet फार्म करता है, अब चुँकि वो जो magnet फार्म करता है, उसकी direction random है, कोई ऐसे electron मूब करेगा, कोई ऐसे करेगा, कोई ऐसे करेगा, इसलिए net magnetic field क्या होता है, zero होता है, इसलिए net electric field भी कितना होता है, net current कितनी माने जाती है, zero, किसी भी conductor में current तो flow हो रही है, electron तो मूब कर रहे हैं, लेकि net current कितनी हैं आप बांते हैं, जिरो, क्यों? क्योंकि उसी direction random है, ठीक है, अगर मैं मानूं कि if electron, if electron is revolving in nth orbit, अगर मैं मानूं कि electron nth orbit में move करते हैं, तो इसका जो angular momentum होगा, it's angular momentum, nth orbit of radius r, तो इसका angular momentum जो हमने पढ़ रखा है, वो L बरावर क्या, J पढ़ा है न, J बरावर हमने क्या पढ़ा है? अभी हम बता चुके, mvr, m बोले तो, mass of electron into v into r, कहीं और भी कहीं कुछ पढ़ा है आपने nth orbit से, कहीं और कुछ पढ़ा है आपने, अगर nth orbit में electron revolve कर रहा है, तो उसका angular momentum क्या होता है? कोई scientist थे, कुछ बता किछ गये थे, Mr. Bortz theory, physics न पढ़ाई जाएगी, लेकिन chemistry न पढ़ाई गये होगी, उन्होंने कहा था कि electron हर उस orbit में move कर सकता है, जहां उसका angular momentum h upon two pi का multiple होता है, पढ़ाई न पढ़ाई न बोल दीजे, यह तो एक अलग बात है, याद नहीं है, इसलि को, देखिए, थोड़ा समय कहानी बताता हूँ, रदरफोर्ट सबसे पहले atoms की कोज़ हुई, आप जानते है, atom क्या होता है, इसके बाद electron, proton, neutron की कोज़ हुई, फिर हुआ electron, proton, neutron होते कहा है, यह सब आगे बढ़ाई जाएगी, इसलिए अभी theory हम नहीं जा रहे है, रदरफ possible energy होती है, लेकि जब experiment करके हमने देखा, थो हमने देखा, इलेक्टरान के पास हर possible energy level, energy level का मतलब होता है, जहाँ electron बैठा हुआ है, उसका एक level है, तो वहाँ पर उसके बाद energy है, उसको कहेंगे energy level, ठीक है, तो electron के पास हर energy level नहीं होता है, ठीक है, रदरफोर्ट के इसाफ से होता है, यह वह दौर था जब खोच जा रही थी, अभी तो आपको सब कुछ पका पकाय मिल गया है, फिर बोर्ट साब ने कहा, कि electron अगर पहली orbit में घुम रहा होगा, तो उसका angular momentum h2 pi होता है, तो पहली orbit में electron का momentum h2 pi होगा, अगर इससे ज्यादा हो गया तो अपनी orbit को छ मिलेगा तो छोड़ देगा, ठीक है, second orbit में चला जाएगा, अगर नहीं मिलेगा, तो energy हो लेगा भी नहीं, नहीं समझे, मता अगर पहली orbit में electron चल रहा है, माल लेते हैं, यह first orbit है, और उसकी energy two है, माल लेते हैं, ऐसे माल लिया, ठीक है, और second orbit के energy five है, और हम electron के पास गए, तो अगर one energy लेगा, electron कितनी energy हो जाएगी, four हो जाएगी, three हो जाएगी, electron कहेगा, नहीं लेगे, क्यों, क्योंकि भाईया, यह जो हमारी lane है ना, उसकी speed कितनी है, two, और यह वाली lane की speed कितनी है, five, तो मैं two के बाद कहां पहुं जाओंगा, अगर मैं two speed, मैंने three speed कर दी, और छोड़ा नहीं, तो सामने वाले electron से टकर हो जाएगी, और अगर मैंने three energy ले ली, और यहाँ पहुंचे नहीं, तो बीच वाले ठोक देंगे हमारे, तो इसे electron कहता, अपनी energy, अपने पास रखो, हमको नहीं चाहिए, ठीक है, हमको उतनी चाहिज ज़रूरत हो, भाई जैसे middle class family क्या है, cycle से चल नहीं सकते, क्योंकि cycle चलेंगे तो बेजती हो जाएगी, और car चलने के लिए धका मार मारक देखते हैं, कितना बटोल है, इसे कान लगाएंगे, इसे कान लगाएंगे, पॉइंट कभी कोई नहीं सवह होता न, या बाइक चलेंगे तो ऐसे धका मारेंगे इसे काम नहीं चलेगा, बीस में बीस कदम, बाइक चलेगी बीस रुपय में, बीस कदम, तो अगर ये इलेक्टान किस अरुप कर रहा है, इंथ में, तो इसका एंगुलर मुम्डब कितना होगा, एनेच अपान तूपा, ये किसका नियम था, बाइबोर्स पॉशलेट, बा आई बोर्स पॉशलेट, बोर्स पॉशलेट कहिए, या एक्जम कहिए, जो आप पढ़के आए हो, पॉशलेट काम चल जाएगा, ठीक है, अच्छा, इसको एक कुश्चन नमबर, वन डाल दो, और, एम बराबर क्या भी हमने पढ़ा है, मैगनेटिक मोमेंट डाइपोल, मै मैगनेटिक, डाइपोल, मोमेंट हमने क्या पढ़ा है, एम बराबर क्या पढ़ा भी हमने, हाफ ए वी आर, हाफ ए वी आर, यह हमने पढ़ा है, कुश्चन बटू डा दिये, यहाँ तरह पहुशिए पहले आप, अब चुकि हमको एन भी चाहिए, नमबर अफ और बिट, त तो by equation 1, वी आर की value क्या निकलेगी, एन अच अपान, 2 pi, m e, इस value को उठाइए, और equation 2 में रख दीजे, putting this value, putting this value in equation 2, रखो जड़ा यहाँ पर, यहाँ पो क्या मिलेगा, m is equal to half into e, और वी आर की value क्या निकली है, n, h अपान, 2 pi, m e, इस e से confuse ना हो ना, यह e mass of electron के लिए represent किया गया है, सही कह रहा हूँ ना मैं, हाँ सही कह रहा हूँ मैं, तो यह कुछ ज़रा सही तरह के लिखे, तो 1 upon 4 pi m e into n h e, यह m की value निकली है, ठीक है, इसे नोट करिए, अगर मैं आप से कोई यह क्या निकला है, तो आप कहेंगे, nth orbit में move करते हुए, electron का magnetic dipole moment है, क्यों मत पर जी, सही करा हूँ ना, यह क्या है, it is the magnetic dipole moment of electron orbiting in nth orbit, अब जरा समझेगा, electron, यह यह नोट हो गया न, electron कम से कम किस orbit में रह सकता है, first में, तो अगर n को 1 रग दें, और सब तो constant value है न, ठीक है, तो when n is equal to 1, 1 मतलब, first orbit, तो m की value क्या हो जाएगी, n को 1 रखो, तो h e upon 4 pi m e, सब की value हमको मालूब है न, तो h की value क्या होती है, 6.6 into 10 power, minus 34, playing constant होता है, पढ़ा है कभी नहीं पढ़ा आपने, e की value है, 1.6 into 10 power, minus 19, यह भी पढ़ा है आपने, 4, pi की value है, 3.14, m e है, 9.1 into 10 power, minus 31, जो हमने इसको निकाला value, वाया 9.27, 9.27 into 10 power, minus 24, क्या इसकी unit बिता सकते हैं, ampere meter square, तो कि m बराबर i into a, वही से start किया था हमने, यह ampere meter square है न, यह क्या है, this is the value of magnetic dipole moment of electron orbiting in first orbit, इसको bors magneton कहा जाता है, क्या कहलते है, bors magneton, यह bors magneton क्या होता है, magnetic dipole moment होता है, actually यह bors magneton क्यों कहा गया, bors आब ने जो electron theory दी थी, वो single electron theory थी, hydrogen atom की, और उसमें electron अगर अपनी normal state में है तो कहां रहेगा, first orbit रहेगा, इसलिए first orbit के magnetic dipole moment को क्या कहा गया, तो आप लिखे, here, this is the minimum value of magnetic dipole moment of electron, this is the minimum value of magnetic dipole moment of electron called bors magneton, magneton, bors magneton, bors magneton, magneton, टांग न लिख देना, बोले टांग है, टांग होगी, बोले की टांग, magneton, यानि अगर आप से कहा जाए, कि one bors magneton क्या होता है, बहुत तो कि यह जो नाम है ना, बढ़ा भूत टाइप का लगता है, क्या है, इसका मतलब आपको electron की पहले orbit में मूव करता है, electron का magnetic dipole moment निकालना, इसकी value लिखने, पूछ रहा है आप से, तो 9.27 इंटू 10 पावर माइनस 24 ampere meter square, तो यह आपका समझ में बात आए गई होगी, लोट करिए इसको,